रविवार को शक्ति की उपासना का पर्व नवरात्र का त्योहार पूरे हर्षोल्लास के साथ शुरू हो गया। ये प्रकृति रूपी मां शक्ति की पूजा, आराधना और उपासना का महापर्व है। नवरात्र में पूरे नौ दिनों तक देवी दुर्गा के नौ अलग अलग स्वरूपों की पूजा अर्चना की जाती है। इस बार नवरात्रि पंद्रह अक्टूबर से शुरू होकर तेईस अक्टूबर तक रहेगी। आज नवरात्रि के प्रथम दिन सुबह से ही महानगर समेत ग्रामीण अंचल के प्रसिद्ध मां के मंदिरों व दुर्गा पंडालों में मां का जलाभिषेक करने को भक्तों का जमावड़ा लगा रहा। दिन भर मंदिरों में जयकारे गूंजते रहे तो कई स्थानों पर मां के पंडालों में प्रतिमा की स्थापना का कार्य हुआ। आश्विन मास की नवरात्र के पवित्र नौ दिनों में मां भगवती के विभिन्न नौ रूपों की विधि विधान से पूजा अर्चना की जाती है। इन दिनों भक्त देवी को प्रसन्न करने के लिए उनकी भक्ति में लीन होकर उन्हें मनाने के लिए तरह तरह के उपवास व पूजा अर्चन करते हैं। मान्यता है कि नवरात्रि में देवी की आराधना करने से श्रद्धालुओं की सारी मनोकामनाएं पूरी होती हैं। नवरात्र के नौ दिनों में मां के नौ रूपों की पूजा अर्चना की जाती है। मां के हर रूप का अपना अलग ही महत्व है। माता रानी की असीम कृपा पाने के लिए श्रद्धालु नौ दिन तक व्रत उपवास करते हैं। कोई लौंग खाकर व्रत करता है तो कोई केवल जल पीकर व्रत रखते हैं, कोई ज्वारे बोकर उनकी पूजा करते हैं। रविवार को प्रथम दिवस मां शैलपुत्री की आराधना की गई। साथ ही कलश स्थापित करते हुए व्रत व उपासना शुरू कर दिया गया। चैत्र नवरात्र के पहले दिन ही मंदिरों में श्रद्धालु मां की पूजा अर्चना में सुबह से ही लग गए। घंटे, घड़ियाल और शंख की गूंज के बीच माता रानी के जयकारे से पूरा वातावरण भक्तिमय हो गया। नवरात्र में मां के अलग अलग रूपों की पूजा कर भक्त सभी कष्टों से छुटकारा पाते हैं। माता के किसी भी रूप में दर्शन करने मात्र से प्राणी के शरीर में नई ऊर्जा, नया उत्साह और सद्विचार का संचार होता है। इन दिनों लोग रामचरितमानस व दुर्गा सप्तशती का पाठ भी करते हैं। हिंदू धर्म में शारदीय नवरात्रि का विधान शक्ति उपासना द्वारा परिवार में सुख, समृद्धि, आरोग्य एवं सुयोग्य संतान की प्राप्ति के लिए किया गया है। शारदीय नवरात्र में ही मां दुर्गा जी से राक्षसों के वध हेतु नौ दिनों में नौ रूप धारण किए और दैत्यों का संहार किया। इस बार पूरे नौ दिन की नवरात्र है। इक्कीस अक्टूबर को सप्तमी एवं महानिसा पूजा, बाईस अक्टूबर को महाअष्टमी तथा तेईस अक्टूबर को महानवमी एवं जवारों का विसर्जन होगा।
बावन शक्तिपीठ हैं और ये सदियों से क्या युगों युगों से श्रद्धालुओं की भीड़, साधकों की भीड़ निरंतर मंदिरों में। ये शारदीय नवरात्र का आज प्रथम दिवस है और ये जो नवरात्र के दिन हैं, दोनों नवरात्रों में भारतवर्ष में जितने भी शक्तिपीठ हैं उन सब पे और जितने भी भगवती देवी के मंदिर हैं उन सब पे श्रद्धालु अपनी श्रद्धा सुमन अर्पण करने के लिए माता के पास सदा जाते हैं। यहाँ पर भी हर वर्ष की भांति इस वर्ष भी श्रद्धालु देश विदेश और पूरे प्रयागराज से और आसपास के गांव देहातों से सब आते हैं, क्योंकि ये लगभग बावन गांवों की कुलदेवी भी है शक्तिपीठ होने के साथ साथ। तो यहाँ भगवती का जो करांगुल है, हाथ की जो उंगलियां हैं, वो यहाँ पर आ, ये प्रयागराज संगम से एक कोस भर की दूरी पर पश्चिम दिशा में और अक्षयवट से वायव्य कोण में गिरी थी। वो यही मूल स्थान है। भवानी ललिता, भवानी ललिता लोप शंकरी इनको कहते हैं। और दक्षिण भारत के जो श्रद्धालु आते हैं वह इनको अष्टादश माधेश्वरी में माधवेश्वरी नाम से जानते हैं, जो कि महालक्ष्मी के जो अठारह भुजी महालक्ष्मी है उसी के स्वरूप यानी श्री महाविद्या का यह स्थान माना जाता है। अलोप शंकरी शक्तिपीठ इन्हें इसलिए कहते हैं कि यहाँ किया जाने वाला जप तप दान यज्ञ आदि सदा अक्षय हो जाते हैं और अलोप हो जाते हैं, उनका लोप नहीं होता। अलोप का मतलब होता है जिसका लोप नहीं होता। तो ऐसी भगवान शंकर की जो शक्ति है वह अलोप शंकरी उन भक्तों को यश, कीर्ति, धर्म, अर्थ, काम और मोक्ष आदि प्रदान करती है। और सभी श्रद्धालु आके अपने अपने श्रद्धानुसार यहाँ आकर के भगवती का ध्यान पूजा अर्चन करते हैं। और इस वर्ष भी हर वर्ष ऐसे ही श्रद्धालुओं का बहुत ज़्यादा मात्रा में आते हैं। अब की बार भी आते हैं। यहाँ पुलिस प्रशासन से लेकर के दारागंज जो थाना है वहाँ से भी प्रशासनिक सहयोग नगर निगम का और इनका भी भरपूर रहता है। और जितने भी श्रद्धालु आते हैं सबको प्रसाद आदि वितरण का निरंतर प्रक्रिया चलती रहती है।